नमस्कार दर्शकों, यूट्यूब के मेरे चैनल में आप सबका स्वागत है। आज के मैं आपके लिए लेके आई हूँ कर्क राशि का मार्च 2020 का राशिफल। मेरा ये राशिफल आपकी चंद्र राशि पर आधारित है। अगर आपकी जन्म कुंडली में जहाँ चंद्रमा लिखा है वहाँ पर चार नंबर का अंक है, तो ऐसी स्थिति में आपकी जो जन्म राशि बनती है वो कर्क बनती है और आप इस वीडियो को देखकर लाभ उठा सकते हैं। सबसे पहले हम देखें कि कर्क राशि के लिए ग्रह गोचर क्या चल रहा है। देवगुरु बृहस्पति जो हैं धनु राशि में विद्यमान हैं, उनके संग मंगल की युति है और केतु उनके साथ है। आगे चलकर मंगल जो है 23 मार्च को मकर राशि में प्रवेश करेंगे और शनि महाराज के संग युति कर लेंगे आपके सप्तम भाव में। माह का जब अंत होने वाला होगा तो 30 मार्च को देवगुरु बृहस्पति भी मकर राशि में प्रवेश कर जाएँगे। इस प्रकार आपके सप्तम भाव में तीन ग्रह आ जाएँगे माह के अंत में, गुरु, शनि व मंगल। सूर्य व बुध की युति कुंभ राशि में है आपके अष्टम में, और आगे चलकर सूर्य जो है मीन राशि में प्रवेश करके आपके नवम भाव में आ जाएँगे। शुक्र महाराज विद्यमान है आपके दशम भाव में मेष राशि में, और राहु विद्यमान है मिथुन राशि में आपके द्वादश भाव में। तो ये है कर्क राशि वालों का ग्रह गोचर। कर्क राशि के जातकों के लिए मार्च के महीने में क्या है? मेरा ये मानना है कर्क राशि के जातकों के लिए वर्ष 2020 में मार्च का महीना सबसे महत्वपूर्ण जाएगा। तीन बातों को लेकर मैं पहला वर्णन कर दूं, फिर आपको डिटेल में बताऊंगी। तीन बातें हैं जिनके लिए मार्च का महीना आप याद रखेंगे वर्ष 2020 में। पहली बात, काम के लिए। काम चाहे आप जॉब करते हो या व्यापार करते हो, मार्च का महीना आपके लिए काम के नए अवसर खोलेगा। दूसरा, कर्क राशि के जो विवाह योग्य युवक व युवती हैं जो अपने विवाह के लिए प्रतीक्षा कर रहे थे, 30 मार्च से लेकर 30 जून तक उनके विवाह की संभावना बन रही है। तीसरा, वो प्रेमी जोड़े जो कोशिश कर रहे थे कि उनकी लव मैरिज जो है बाकायदा जो उनका प्यार है वो लव मैरिज में कन्वर्ट हो जाए, तो उनके लिए समय बड़ा महत्वपूर्ण है, क्योंकि पंचमेश मंगल अपनी उच्च राशि में विद्यमान होकर आपके सप्तम भाव पर विराजेंगे और जब पंचमेश की सप्तम भाव सप्तम भाव से कनेक्टिविटी बनती है तो वो प्रेम का प्रेम विवाह में परिणत होने का बड़ा ही शुभ और मंगलदायी समय होता है। ये तीन बातों के लिए कर्क राशि के लोग याद रखेंगे मार्च 2020 का समय। अब हम एक एक करके देखते हैं कि कर्क राशि वालों जातकों के लिए मार्च के माह में क्या है। सबसे पहले बात करें जॉब के लिए। 23 मार्च के बाद जो आपके दशमेश मंगल हैं वो आपके छठे भाव को छोड़कर आपके सप्तम भाव में आ जाएंगे और अपनी उच्च राशि मकर में प्रवेश करेंगे। दशमेश का अपना उच्च राशि मकर में प्रवेश करना काम के लिए बहुत महत्वपूर्ण संकेत है। अगर आप नौकरी में थे और आपको नौकरी में कोई प्रॉब्लम आ रही थी, किसी से कोई विवाद हो रहा था, आप सेटिस्फाइड नहीं थे, आपका मन बार बार नौकरी छोड़ने का कर रहा था, तो अब 23 मार्च के बाद परिस्थितियां आपके पक्ष में आ जाएंगी। आप चाहें तो अपनी अगर पुरानी नौकरी में आप परेशान हैं तो पुरानी नौकरी छोड़कर नई नौकरी पा सकते हैं। सरकारी नौकरी में थे और ऑफिस में किसी प्रकार की टेंशन थी, आपके आपके उच्च अधिकारी आपसे परेशान थे, तो धीरे धीरे परिस्थितियां आपके पक्ष में आ जाएंगी। वो उच्च अधिकारी जो आपसे कल तक नाराज थे वही आपकी प्रशंसा करेंगे।
आप जॉब की तलाश में थे तो आपकी जॉब की तलाश भी कर्क राशि के जातकों की मार्च के माह में पूरी हो सकती है, क्योंकि ये जो मंगल की जो कॉम्बिनेशन बना है ये तेईस मार्च से लेकर अप्रैल तक रहेगा। तो दशमेश मंगल का उच्च में होना आपको नई जॉब की संभावना आपके लिए बन सकती है। अब हम बात करें व्यापारी वर्ग के लिए तो व्यापारी वर्ग भी विशेष रूप से वो जो कि प्रॉपर्टी से जुड़ा है, या कोई बिल्डर बिल्डरिंग का काम है, बिल्डिंग मटेरियल का काम है, लोहे का काम है, धातु का काम है, इंजीनियरिंग के जुड़ा काम है, इन लोगों के लिए विशेषकर बहुत फलदायी समय है, क्योंकि सप्तम भाव में जो व्यापार का क्षेत्र होता है वहीं पे मंगल अपनी मकर राशि में शनि महाराज के संग विद्यमान है। आपके लिए समय है कि आप अपने व्यापार को एक नए मुकाम पे ले जा सकते हैं, कोई नए काम की शुरुआत कर सकते हैं। आपने वर्ष 2020 के लिए कोई महत्वपूर्ण कार्य सोच के रखा था तो ये समय है उस महत्वपूर्ण कार्य को अंजाम देने का। साथ ही ये समय है आप इस समय कोई बड़ा महत्वपूर्ण निवेश भी कर सकते हैं। निवेश के लिए मैंने इसलिए कह रही हूँ क्योंकि धन के लिए भी स्थितियाँ काफ़ी शुभ फलदायी बनी हुई है। धनेश सूर्य जो है अपने ही धनभाव को देख रहे हैं, धनभाव पर देवगुरु बृहस्पति की भी दृष्टि है और लाभेश शुक्र जो है केंद्र में बैठे हैं, इसलिए अगर आप निवेश करना चाहते हैं तो धन का इंतजाम आपको हो जाएगा। आपको कोई बैंक लोन की जरूरत थी, बैंक लोन भी मिल जाएगा। आप किसी से उधार लेना चाहते थे तो उधार भी ले सकते हैं। इस प्रकार व्यापारी वर्ग के लिए निवेश करने के लिए बहुत ही अनुकूल व शुभ फलदायी स्थितियां बनी हुई हैं। अब हम बात करें कर्क राशि के उन जातकों की जिनका कोई कोर्ट केस वगैरह चल रहा है, तो 23 मार्च तक मंगल जो है आपके छठे भाव में धनु राशि में रहेंगे। कोर्ट केस के लिए अगर आपकी कोई डेट आती है तो काफ़ी पॉजिटिव समय है। 23 मार्च तक शत्रु आपसे पराजित होंगे। बात करें विद्यार्थी वर्ग के लिए जिनका पंचमेश मंगल अपनी उच्च राशि में चला गया मकर में, विद्यार्थी वर्ग के लिए समय है लगकर पढ़ाई करें। इस समय आपका मन अच्छा लगेगा पढ़ाई में, कंसंट्रेशन पावर बढ़ेगी। जैसे ही मैंने वीडियो के प्रारंभ में बताया था कि विवाह योग्य युवक युवतियों के लिए 30 मार्च से लेकर 30 जून तक जब गुरु व शनि की युति रहेगी आपके सप्तम भाव में, आपके विवाह होने की पूरी संभावना बनी हुई है। इसलिए अगर आप अपने विवाह की प्रतीक्षा कर रहे थे तो अब आप इस माह में प्रयास करिए तो जिससे 30 मार्च से लेकर 30 जून के बीच में आपका विवाह हो सके। वो प्रेमी जोड़े जो चाहते थे कि उनका प्रेम विवाह हो जाए, क्योंकि पंचमेश की कनेक्टिविटी सप्तम भाव में उच्च राशि में हुई है, तो ऐसी स्थिति में आप चाहें तो आपके प्रेम विवाह, अपने प्रेम को विवाह में परिणत कर सकते हैं, अपने माता पिता को समझा सकते हैं, क्योंकि जब पंचम भाव का स्वामी सप्तम भाव से संबंध रखता है तो जो प्रेम है वो विवाह में तब्दील हो सकता है। प्रेम जो अभी तक प्रेम ही था वो प्रेम विवाह बन सकता है। तो प्रेमी जोड़ों के लिए शुभ फलदायी समय है। और हम बात करें कर्क राशि के जातकों की जीवन में सुख सुविधा की वृद्धि मार्च का माह करेगा, क्योंकि आपके सुखेश सूर्य दशम भाव में विराजमान है और देवगुरु बृहस्पति से दृष्ट हैं।
देवगुरु बृहस्पति शुभ ग्रह हैं और शुभ ग्रह ही शुक्र हैं, दोनों एक दूसरे की दृष्टि के संबंध में आ रहे हैं। आपके जीवन में सुख सुविधा बढ़ेगी। हो सकता है मार्च के माह में आप कोई मकान लेने का विचार कर लें, घर में कोई गाड़ी आ जाए, जी घर में कोई नया महत्वपूर्ण सुख सुविधा का सामान आ जाए तो आप एक अच्छा महसूस करेंगे, मन में आनंद की अनुभूति होगी, क्योंकि शुक्र जैसे शुभ ग्रह का केंद्र में विराजमान होना कुंडली की शुभता को और अधिक बढ़ाएगा। अब हम बात करें कुछ सावधानियों की। सबसे पहले सावधानी मैं कहूँगी दाम्पत्य जीवन के लिए, क्योंकि अभी तो शनि विराजमान थे जो कि सप्तमेश स्वराशि के थे, लेकिन आगे चल के क्या होगा कि मंगल अपनी उच्च राशि में आ जाएँगे। मंगल जब उच्च राशि मकर में आकर आपके लगन को देखेंगे तो क्रोध की मात्रा बढ़ेगी, और मंगल और शनि की यूनिट जब कॉम्बिनेशन बन जाता है तो ये ग्रह जो हैं विच्छेदात्मक ग्रह हैं, आपस में पति पत्नी में विवाद कराते हैं, और उसमें और अधिक प्रॉब्लम तब आएगी जब 30 मार्च को देवगुरु बृहस्पति भी इसके संग कंबाइंड हो जाएँगे। तो क्या होगा कि देवगुरु बृहस्पति तो आपके षष्ठेश हैं और शनि आपके अष्टमेश हैं, तो ये षष्ठेश और अष्टमेश की मंगल के संयुति आपके सप्तम भाव में दाम्पत्य जीवन में किसी प्रकार के बिखराव की संभावना बन सकती है। इसलिए मैं वैवाहिक जोड़ों को कहूंगी कि बड़ी सावधानी रखें, आपस में किसी प्रकार की कोई गलतफहमी ना रखें, अपना कोई छोटा सा वाद विवाद हो उसको आगे ना बढ़ाएं, आपस में समझ की बूझ से काम लें और हर चीज़ का हल निकलता है। बस आप ध्यान रखिए कि पति पत्नी कभी भी अपने बीच में कम्युनिकेशन गैप नहीं लाइए और किसी तीसरे व्यक्ति की बात को कभी स्वीकार मत कीजिए कि किसी ने आपके जीवन साथी के बारे में कुछ कह दिया और आपने उसका अक्षर सत्य मान लिया। नहीं, आपको भगवान ने एक सूत्र में बांधा है। आप जिस दिन परिणय सूत्र में बंधे थे, आपने सात फेरे लिए थे, उसी दिन ये निश्चित था कि आप एक दूसरे के पूरक हैं। इसलिए अगर साथ वाले से कोई गलती हो जाए तो बड़े दिल से उसे माफ़ कर दीजिए, क्योंकि आपका साथ एक जन्म का नहीं है, आपका सात जन्म का साथ है। हम मानते हैं हम लोग बहुत फास्ट हो गए हैं, हम लैपटॉप यूज़ करते हैं, कंप्यूटर यूज़ करते हैं, एंड्रॉयड फ़ोन यूज़ करते हैं, पर आज भी, भी परमात्मा ने जो, क्योंकि भय माता किसी भी का भी जब जन्म होता है तो भय माता छठे दिन उसके माथे पर लिख देती हैं कि आपका जीवन साथी कौन होगा। इसलिए अपने जीवन साथी का सम्मान कीजिए, उसकी भावनाओं का आदर कीजिए। अगर आप अपने जीवन साथी को उचित सम्मान देंगे तो कभी भी किसी प्रकार का कोई विवाद नहीं होगा। इसलिए दाम्पत्य जीवन में किसी प्रकार की टेंशन से स्वयं बचिए। और जो महिलाएं कुछ परेशान है कि उनके दाम्पत्य जीवन में कुछ कलह चल रहा है, तो मैं उनको छोटा सा उपाय बताऊं कि आप हर शनिवार को चमेली का तेल का दीपक जलाएं और सुंदरकांड का पाठ करें। अगर आप हर शनिवार को सुंदरकांड का पाठ करेंगी, चमेली के तेल का दीपक जला के रखेंगी, घर में वाद विवाद की संभावना खत्म हो जाएगी, दाम्पत्य जीवन बहुत मधुर हो जाएगा और आप पति पत्नी में अंडरस्टैंडिंग बढ़ेगी। घर में कोई वास्तु दोष होगा तो वो दोष भी दूर होगा। तो दाम्पत्य जीवन के लिए बात है। सरकार का कारक सूर्य जो है अष्टम में रहेगा मार्च के माह में, इसलिए मैं आपसे कहूंगी कि सरकार से जुड़े मामलों में सावधानी रखें। जो सरकारी नौकरी में है वो 14-15 मार्च तक इस बात की ध्यान रखें कि जो सूर्य जब तक कुंभ राशि में रहेगा, सरकार आपके ऑफिस में कोई आपकी चुगली वगैरह ना कर दे। थोड़ा सा काम में सावधानी बरतें, किसी से कुछ भी डीलिंग करें तो सोच समझ कर करें। अगर आपका सरकार से कोई वास्ता पड़ता है, आपका सरकारी ऑफिस में कोई फाइल वगैरह चल रही थी तो उसमें कुछ व्यवधान आने की संभावना है। अपने पिता का ध्यान रखें, घर में जो भी वृद्ध बुजुर्ग हैं, जो आपके पिता के समान हैं, उनके स्वास्थ्य का ध्यान रखें और अपने क्रोध पर नियंत्रण रखें, क्योंकि मंगल जब लगन को देखता है तो क्रोध की मात्रा भी बढ़ा देता है। अब मैं आपको बताती हूँ कि कर्क राशि के जातकों के लिए महत्वपूर्ण समय काम करने का कौन सा है, जब आपका चंद्रमा बहुत शुभ होगा। अगर इस समय आप कोई काम करते हैं तो निश्चित रूप से आपको काम में सफलता मिलेगी। ये महत्वपूर्ण तिथि आप नोट कीजिए, एक व दो मार्च, तीन व छः मार्च, सात व दस मार्च, ग्यारह व सोलह मार्च, सत्रह व अठारह मार्च, उन्नीस व बीस मार्च, छब्बीस व सत्ताईस मार्च, अट्ठाईस व उनतीस मार्च व तीस मार्च वो शुभ तिथियाँ हैं जब चंद्रमा आपका बहुत पॉजिटिव होगा। और अगर आप कोई महत्वपूर्ण काम करने का निर्णय लेते हैं, किसी से आपको एग्रीमेंट करना है, कोई मुलाकात है, कोई यात्रा है, कोई नए काम की शुरुआत है, कोई इन्वेस्टमेंट करनी है, किसी से मिलना है, तो अगर इन तिथियों का आप ध्यान रखें तो इन तिथियों में अगर आप काम करेंगे तो निश्चित रूप से आपको काम में सफलता मिलेगी। अब मैं आपको वो तिथियां बता रही हूँ जिस दिन आपको विशेष रूप से सावधानी रखनी है, गाड़ी सावधानी से चलानी है, अपनी हेल्थ का ध्यान रखना है, किसी प्रकार के वाद विवाद से बचना है और साथ ही कोशिश करें कि आप कोई महत्वपूर्ण काम इन तिथियों पर ना करें, क्योंकि इन तिथियां ऐसी होंगी जब चंद्रमा आपका चौथा, आठवां, बारहवां होगा। जब चंद्रमा चौथा, आठवां, बारहवां होता है तो हम सही डिसीजन नहीं ले पाते। इन तिथियों को नोट कीजिए जिनमें आपको मार्च के माह में सावधानी बरतनी है। वो है चार व पाँच मार्च, बारह व तेरह मार्च, इक्कीस व बाईस मार्च, तेईस व इकतीस मार्च। वो तिथियां हैं जब चंद्रमा आपका नेगेटिव होगा तो सावधानी रखें। इन तिथियों पे किसी महत्वपूर्ण कार्य का विचार ना करें, ना कभी अगर जॉब ज्वाइन करने जा रहे हैं तो इन तिथियों का ध्यान रखें, कोई इंटरव्यू दे देने जा रहे हैं, कोई यात्रा है, किसी महत्वपूर्ण व्यक्ति से ध्यान है तो ध्यान रखें, इन तिथियों पर काम ना करें क्योंकि तिथियों में चंद्रमा आपका नेगेटिव होगा। इस प्रकार कर्क राशि के जातकों के लिए वर्ष 2020 में मार्च का महीना ऐसा है कि उनके अब काम बनने की पूरी तरीके से संभावना बनती जा रही है। अगर हम विशेष रूप से बात करें तो सबसे सावधानी रखने की एक ही बात है कि उनको अपने दाम्पत्य जीवन को लेकर थोड़ा सा सजग होना पड़ेगा, अपने जीवन साथी को पूरा सम्मान देना पड़ेगा। इसके अलावा अगर हम बात करें तो कर्क राशि के जातकों के लिए काफ़ी अच्छा समय है, काम के लिए बढ़िया समय है। कर्क राशि के जातक अपने विवाह की प्रतीक्षा कर रहे थे, उनके विवाह का समय आ गया। प्रेमी जोड़ों के लिए भी समय अच्छा है और व्यापारी वर्ग के लिए भी समय अच्छा है। इस प्रकार ये था कर्क राशि का मार्च माह का राशिफल। दर्शकों, आपको मेरा वीडियो कैसा लगा नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। इसके साथ ही अपना वीडियो समाप्त करने से पहले मेरी आप सबसे प्रार्थना है कि अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो कृपया मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दें, साथ ही बेल आइकन को भी दबा दें, जिससे जब भी मैं अपने वीडियो अपलोड करूं उसके नोटिफिकेशन आपको मिल जाए और आप मेरा वीडियो देख सकें। इसके साथ ही नमस्कार दर्शकों, जय माता दी।